आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question दिया है, a particle is thrown upward at t equal to 0. It attain a maximum height of h. It is found that at height h upon 3 at t equal to t1 second and t equal to t2 second. Find the ratio of t1 upon t2. So देखिए, एक बॉल को, एक पार्टिकल को ऊपर की ओर थ्रो करते हैं जिससे वो h height तक जा सके, तो नीचे से कुछ इनिशियल वेलोसिटी u देनी पड़ेगी। और बोला गया है कि वो h upon three distance पर टी वन टाइम में पहुंच जाता है और सेम डिस्टेंस पर लौटते समय यहाँ पर पहुंचेगा तो उसको टी टू समय लगता है। तो हमें रेशियो बताना है T one upon T two का। तो देखिए मैक्सिमम हाइट क्योंकि वो एच अटेन कर रहा है तो हम यहाँ पर थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगा सकते हैं। थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होता है, two into g into h is equal to v square, यहाँ पर वेलोसिटी ज़ीरो है, माइनस यू स्क्वायर, हमने इसको you velocity दी थी। तो अब देखिए u बराबर यहाँ से मिल गया हमको कितना, two g h, under root two g h. अब एच अपॉन थ्री यहाँ पे दिया हुआ है और इनिशियल वेलोसिटी हमको पता है, तो हमको टाइम निकाल सकते हैं यहाँ से। तो उसके लिए हम लोग सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज़ करेंगे। तो second equation of motion h by three, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, is equal to U T minus half g t square, ये होता है। अब यहाँ से हम लोग यू की वैल्यू रख देंगे तो ये एच अपॉन थ्री है, थोड़ा इधर ले आएंगे तो g, g by two t square minus यहाँ पर अंडर यू टी की वैल्यू इधर ले आएंगे तो हो जाएगा root two g h into t plus h upon three equal to zero. तो यहाँ पर हमने इसको थोड़ा अरेंज कर लिया है। यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला लगाएंगे, t is equal to minus b मतलब कि प्लस हो जाएगा टू जी एच रूट का plus minus under root b square means two g h हो जाएगा यहाँ पर, माइनस फोर इंटू ए, ए का मतलब है g by two into c h by three, और डिवाइड करते हैं टू ए से, मतलब कि जी बचेगा सिर्फ यहाँ पर। तो टी बराबर हमें मिलेगा, आ, देखो जी नीचे पर जी समय से कॉमन ले लेंगे और नीचे से कट करेंगे तो यहाँ पर अंडर रूट जी बचेगा, और ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे सबसे टू एच हमको कॉमन मिल रहा है, टू एच यहाँ से मिलेगा और टू एच यहाँ से मिलेगा, तो टू एच हमने ऊपर कॉमन ले लिया। तो अब यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा, यहाँ पर हमारे पास बचा वन प्लस माइनस, यहाँ पर देखेंगे तो अंडर रूट लगाएंगे पहले तो यहाँ पर वन माइनस, यहाँ पर देखेंगे तो टू, टू जी एच बाहर चला गया है टोटल, नीचे वन अपॉन थ्री बचेगा।
तो यहाँ पे हो जाएगा under root two h upon g bracket root three इधर आ जाएगा, एलसीएम लेंगे तो रूट थ्री प्लस माइनस ऊपर हो जाएगा थ्री वन थ्री माइनस टू, ऊपर टू बचेगा, नीचे डिवाइडेड बाय थ्री। ठीक है, रूट थ्री बाहर ले लिया। सो टी बराबर हमें मिल जाएगा under root two by three h upon g bracket में root three plus minus root two. So ये हमें टाइम की दो वैल्यूज़ दे रहा है। पहली वैल्यू जो कम वाली होगी उसको हम लोग टी वन बोलेंगे, वो जाते समय एच बाई थ्री डिस्टेंस पर था तो उसकी वैल्यू हो जाएगी root two h upon three g bracket root three minus root two. दूसरा समय जब वो लौट रहा होगा ऊपर से तो उसकी वैल्यू हो जाएगी two h upon three g bracket root three plus root two. अब इन दोनों का हमें लेना है रेशियो। रेशियो लेंगे तो ये सारे टर्म कट जाएंगे, तो T one upon T two हमारा मिल जाएगा root three minus root two divide by root three plus root two. Option में देखेंगे तो ऑप्शन में हमारा ये फर्स्ट वाले में, सॉरी ये अंडर रूट टू होना चाहिए, root three minus root two divided by root three plus root two, ये सही होगा। Thank you for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।